लखने उसे हमारे समादा विशाल हमारे सार जुड़ रहे हैं विशाल क्या कोछ है वहाँ पर कारकरम चल रहा है क्योंकि पूरा ये जो करमचारियों का भविशनेदी का जो पैसा है वो कहां निविस होगा कैसे निविस होगा तो कर्मचारियों का जो employees हैं हमारे उनका एक trust बना है और trust का जो chairman है trust के जो trustी हैं वो तै करते हैं मंतरी का ऐसे कोई सरोकार नहीं होता और इसमें जो शिकायत आती है अब जैसे शिकायत आई हमारे पास तो हमने शिकायत आते ही तुरंत शिकायत का संग्यान लिया और अबलंब कारवाई करते हुए जो लोग प्रथम द्रस्टा दोसी थे उनको जेल भेजा गया और इस पूरे प्रक्रण की गंबिरता को ध्यान रखते हुए इस पूरे प्रक्रण को CBI इसकी जाच करे ऐसा recommendation उड़जा मंतरी की तरफ से गया और मुख्य मंतरी ने उसको DOPT को भेज दिया तो जो आरोप लग रहे हैं वो राजिनिती से प्रेरित हैं मंतरी का इससे कोई सरोकान नहीं होता नमबर ए क्योंको politically motivated है नमबर दो आरोप लगाने वाले अगर मुझे पर आरोप लगा रहे हैं तो वो इन आरोपों का जरूर जवाब दें कि इसकी जो पठकता है वो 2014 में लिखी गई तब तो स्रीमान अखिलेश आदब जी मुख्य मंतरी थे उनको जवाब देना चाहिए और उससे पहले ही मायवती के समय से ये process शुरू हो गया था मावती जी के समय से तो ultimately ये जो जहां से ये शुरुवात हुई जो पठकता लिखी गई और गैर कानूनी तरीके से ये करमचारियों के जब भविश्य ने दिया है इसको गैर कानूनी तरीके से एक कंपली में जमाग किया गया दिवान हाउसेंग में जमाग किया गया और इसलिए सरकार के संग्यान में आते ही हमने कारभाई की तो ये जो आरूप है ये political motivated है और मैंने तो निजी आरूप कॉंग्रेस के अध्यक श्री लल्लू जी ने विरूपा लगाये थे मैंने उनको कल कहा है कि आज का समय आपके पास है या तो अबलम सारवजनरे ग्रूप से आप माफी मागें नहीं तो मैं आपके पास आपके खिलाफ आपराधिक मानहानी का मुगत्मा धर्ज करूँगा क्योंकि ये सरकार बहुत पारदर्शी है ये सरकार ट्रांस्परेंट तरीके से काम करती है और सरकार की जो लोगप्यता है वो बिपक्ष के लोग पचा नहीं पा रहे हैं आज जिन गाउं में अधेरा था वहां रोशनी पहुचाने का काम हमारी सरकार कर रही है जिन जोपडियों में सतर साल से अधेरा था गाउं में वहां बिजली पहुचा रहे हैं तो हमने डेड़ साल के अंदर ये एक साल पहले की बात कर रहा हूं मैं आपको तो एक करोड़ दसलाख लोगों को हमने connection दिये है आज 48 घंटे में हम गाउने ट्रांसपर्मों बदल बार है तो लोगों को बिजली दे रहे हैं तो अखलेश आदब जी की दर दिये है कि वो केवल चार जुलों को बिजली दे पाते थे पूरे प्रदेश को उनों ने बिजली नहीं दी और कॉंग्रेस की दिक्कती है कॉंग्रेस आकंट बरस्टाचार में डूबी है उनके पास जमीन नहीं है तो जूट बोलकर कहने करें जमीन तलासने की कोसिस कॉंग्रेस को लोग कर रहे हैं प्रदेश में अब यह नहीं होगा एक बड़ा सवाल यह है कि अखलेश आदो आरोप लगा रहा है लेकिन एपी मिश्रा की अगर हम बात करें तो तिन तिन बार एक्षेंशन दे दिया गया इंजिनियर को यूपी पीसियल के एमडी पत-पत अनाद कर दिया गया जैसे ही सरकार बनती है वो इस्तिफा दे देते हैं डियेश एफल को जो पकादा किस जारी होती है तो आरोप वो आपके उपर लगा रहे है कि आपकी सरकार में इस तरह से हुआ लेकिन एपी मिश्रा को जो नाम है वो उनकी सरकार में लगातार रहे जहां तक ही किताब का विमोचन भी कराया उन्होंने देखे यही फ़रक है अखलेश जी की सरकार में और हमारी सरकार में अखलेश जी की सरकार में नियमों को ताक पर रख्यर एक MD बना दिया आपने किसी इंजिनियर को और एक्स्टेंशन भी देते रहे मेरी सरकार में अगर एक डारेक्टर कहीं गलत काम कर रहा है तो मैंने उसको डिमोट करके इंजिनियर बना दिया तो एक जगे पर्मोशन एक जगे एक तरह आम कर रहा है कि जब आपने नियमों को ताग पर रखकर 2014 में आपने इस पूरी पठकता लिखी और आपके असारे पर किस ने लिखी इसका जवाब तो आने वाले समय में जो जाच इजिस्शियां काम कर रही है जो जाच हो रही है वो क्यों हो रही है जाच इसलिए हो रही है कि जो करमचारी हैं उनकी भविश में दी पर डांका किसने डाला उसका सडंतरकारी कौन था उसका मास्टर माइंड कौन था यही तो CBA की जाच में खुलासा होगा यही तो अभी जो EOW जाच करें से खुलासा होगा तो दूद का दूद पानी का पानी जैसे आपकी भेन मायावती जी के खिलाप जो उन्होंने चीनी गोटाला किया उसमें भी जाच चल रही है तो जो गोटालों के गुरू गंटाल है वो राजनिती से प्रेज़त होकर केवल हम पर आरोप लगा रहे हैं और उनके आरोप में कहीं कोई दम नहीं है अच्छा एक सवाल ये है कि एपी मिश्रा जी जो इनको गिरिफदार किया गया है इनके ओपर ये भी आरोप लगा था कुम्भ के दौरान की काफी करोडों रूपे का इन्होंने घोटाला किया है बिजली सर्फ लाइकलों के चुकि नोड़र अधिकारी भी वहाँ पर थे ये मैंने का ना ये पार्ट अब दे इन्वस्टिगेशन अभी मेरी सरकार में जहां हमको शिकायत मिली कि जो इटेंडर है उनमें काफी शिकायत आ रही है तो हमने थर्ड पार्टी प्रदिस में जितने भी इटेंडर हुए है उसकी थर्ड पार्टी में और्डिट करा रहा हू मुझे शिकायत मिली कि जो पैसा दिया जा रहा है डिसकॉम को जो बजट है हमारा उसमें भी कहने कहीं बंदरमाट हो रही है हमने उसका भी धर्ड पार्टी ओडिट कराया हमको शिकायत मिली के पूर्वान चल में जो पैसा दिया गया है वर्कशॉप के रखरकाब के लिए उसका दुरुप्योग हुआ हमने वहाँ MD के खिलाब कारवाई की हमने डारेक्टर टेकनिकल के खिलाब कारवाई की तो ये सरकार कारवाई करने वाली है अखले जी के सरकार लीप अपूती करने वाली थी क्योंकि सपा सरकार में जो काम होते थी उसमें कमिशन कहीं न कहीं समाजबादी पार्टी का फिक्स होता था CBI जाज के लिए आप लोगों ने कह दिया है लेकिन एक बड़ा सवाल ये है कि जो भविश नीथी का पैसा है वो वापस कब तक मिलेगा और किस तरह से आप लोगों प्रयास कर रहे हैं देखे जितने भी हमारे कार्मिक हैं वो हमारे परवार के सदसे हैं उनके हितों का संदक्ष्ण मेरी सरकार की प्रात्मिकता है और इसी लिए ये जान शुरू हुई और मैं आपको आस्वस्त करना चाता हूँ आपके चनल के माद्यम से अपने करमचारियों को कि उनके उनके दोखा दिया है चीट किया है ऐसे लोगों को बक्सानी जाएगा चाए पूर में जो लोग रहे हैं चाए बरत्मान में हैं बचेगा कोई नहीं और जो लोग भी इसमें दोसी होंगे उन सब की संपत्ती को जब्त करेंगे और कमी पड़ेगी तो सरकार उसमें सहुग करेगी लेकिन किसी करमचारी को दरने की जरूत नहीं है सबका पैसा निशित रूप से सरकार ये प्रतवद्ध है कि उनका पैसा उनको मिलेगा अच्छा एक आखनी सवाल इसकी जद में भी कुछ और भी अधिकारी आ सकते हैं क्योंकि घुटारा काफी लंबा है पिछली सरकार का जांच हो रही है ना जांच 2014 से लेकर आज तक जांच होगी बचेगा कोई नहीं इसमें ये सरकार कहीं छुपाना नहीं चाहती किसी से कुछ ये पारदर्सी सरकार है जो भी दोसी होगा बचेगा नहीं मेरे हाँ लूटने की छूट किसी को नहीं है जवाब दे ही तो सब की किते होगी आखिरकार ये जो लूट हुई इसमें आख मंद करके कोई क्यों बैठा रहा तो इसमें बचने वाला कोई ने जवाब दी सब किते होगी है किते हैं कि लगातार इस घोटाले को लेकर गिरफतारी हो रही है और अब जबकि लगातार विपक्षी खेमा सरकार पर सवार ख़ला करा था उस दौरान अब एपी मिश्रा की गिरफतारी हुई है जो पिष्टी सरकार के काफी करीबी मने जाते थे और उरज्या मंत्री का साफ तोर पर कहना है कि जवाब दे ही तेह होगी और जो पैसा है वो पैसा जो जितने विक्रमिक है उनको मिलेगा साथी साथ इस पूरे मामले में जो भी अधिकारी दोशी होगा उसकी संपत्ती भी अटेच कियाएगी और उस संपत्ती से जो है लोगो का मुक्तान कराएगा झाओवuna